तो बच्चों कल हम लोगों ने <clears throat> हमने नेचर ऑफ द रूट्स में 12 प्रॉपर्टीज पढ़ी थी। आज हम स्टार्ट करेंगे अपनी तेरहवीं प्रॉपर्टी को लेकर के। तेरहवीं प्रॉपर्टी है A x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. ये जो इतनी लंबी चौड़ी इक्वेशन अपन ने लिखी है ये क्या है? ये है सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन। ठीक है, अगर हम बोलें तो ये क्या है? ये कहलाती है द्विकोटीय व्यापक समीकरण। ये क्या कहलाती है? द्विकोटीय व्यापक समीकरण। यहां पर x और y दोनों ही वेरिएबल हैं। ठीक है, x और y दोनों वेरिएबल होने की वजह से इसको हम बोलते हैं द्विकोटीय व्यापक समीकरण। यदि आप y को शून्य कर देते हैं तो यही इक्वेशन जो है वो आपकी x में द्विघात बन जाएगी, और अगर आप इसे x में जीरो, x का मान जीरो कर देंगे तो यही जो इक्वेशन है वो y में जीरो, आपकी y में द्विघात का समीकरण बन जाएगा। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं द्विकोटीय व्यापक समीकरण। अब आप याद करो कि जब हम द्विकोटीय समीकरण का गुणनखंड किया करते थे तो हमें रेखीय व्यंजक मिला करता था। ठीक है, उसी तरीके से हम इसका भी क्या कर सकते हैं, गुणनखंड कर सकते हैं। तो द्विकोटीय व्यापक समीकरण को, को दो रेखीय गुणनखंड में विभक्त किया जा सकता है, यानी दो सरल रेखाओं का समीकरण बनाया जा सकता है यदि इसका डेल्टा जीरो हो जाए। डेल्टा का मतलब जैसे वहां डिस्क्रिमिनेंट हुआ करता था वैसे ही यहां पर डेल्टा है। वहां हम डिस्क्रिमिनेंट को यानी विवृत्ति कर्व को क्या बोला करते थे, कैपिटल डी बोला करते थे। वैसे ही व्यापक समीकरण के लिए उसको हम डेल्टा बोलते हैं। डेल्टा इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए। अब ये डेल्टा है क्या? डेल्टा निकाला जाएगा तो उसको एक डिटर्मिनेंट के रूप में लिखा जाता है और वो होता है A H G H B F और G F C is equals to zero. यहाँ A H G H B F G F C क्या है? ए एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स वाई का गुणांक है एच, वाई स्क्वायर के पद का गुणांक है बी, एक्स का गुणांक है जी और एफ का गुणांक है एफ और कांस्टेंट है सी। अगर आप इस डिटरमिनेंट को हल करते हैं और आपका डिटरमिनेंट का मान क्या आ जाता है, शून्य आ जाता है, तो आप इस द्विकोटीय व्यापक समीकरण को दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त कर सकते हैं। दो रेखीय गुणनखंड का मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि मान लो मैंने लिखा A x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो है अगर ये है, और इसको आप रेखीय गुणनखंड में विभक्त करेंगे तो दो सरल रेखाओं का समीकरण बन जाएगा, वो होगा L x plus m y plus n, और एक और बनना चाहिए p x plus q y plus r is equal to zero में। तो यदि द्विकोटीय व्यापक समीकरण को आप दो रेखीय गुणनखंड में विभक्त करना चाहते हैं तो यह तभी संभव है जब इसका यह डिटर्मिनेंट जीरो हो जाए। ठीक है, अब डिटर्मिनेंट को सॉल्व कैसे किया जाता है? अगर हम डिटर्मिनेंट को सॉल्व करें तो डिटर्मिनेंट सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, मैं आपको एक तरीके से बताता हूं। देखिए, मैंने कहा डेल्टा है A H G H B F G F C, ये अपना गुणनखंड करने का तरीका आप देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले आप क्या करो, ए लिख लो। ए लिखने पर आपको क्या करना है, ये जो उसका रो है और ये इसकी कॉलम है, इन एलिमेंटों को छुपा दो और जो लिखा हुआ है उसको डिटरमिनेंट के रूप में लिख दो, यानी ये बनेगा बी एफ एफ सी, ठीक है, माइनस, फिर से एच लिख लो। एच लिखने के बाद क्या करोगे, इसको छुपा दो और इसको छुपा दो, ठीक है। अब जो बचेगा वो एलिमेंट क्या बचेगा एच के बाद, यहां बचेगा एच एफ और जी सी प्लस लास्ट वाला क्या है, जी लिख लो, इस वाले रो को छुपाओ, इस वाले रो को छुपाओ, तो क्या दिखेगा, एच बी जी एफ, ठीक है। अब इसको कैसे गुणा करना है आगे देखें, डेल्टा इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, ए टाइम्स ऑफ, इसको गुणा करने का तरीका है क्रॉस वाला, जैसे यहां आ जाएगा B C minus A F F square minus H यहीं रहने दो, फिर इसे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, C H minus F G आ जाएगा। यानी क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे कर रहे हैं अपन, ऐसे पहले इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं और माइनस करके फिर इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, पहले इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं फिर इससे इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आखिरी में अगर अपन देखें तो जी आएगा, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करना है और फिर इसको इससे मल्टीप्लाई, तो क्या आ जाएगा, एच एफ माइनस और बी जी।
अब इनको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो डेल्टा बराबर अपने पास क्या आ जाएगा, A B C minus A F square minus C H square plus का एफ जी एच प्लस का एफ जी एच और माइनस का बी जी स्क्वायर। और हम कह रहे हैं कि इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो, यानी इस डिटरमिनेंट की वैल्यू भी क्या होनी चाहिए, जीरो, यानी इसका भी वैल्यू क्या होना चाहिए, जीरो, यानी इसका भी वैल्यू क्या होना चाहिए, जीरो। तो ये जो फाइनली आपका डेल्टा बन के आएगा, अगर आप उसे रीअरेंज करेंगे तो मिलेगा A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square equals to zero. यानी किसी द्विकोटीय व्यापक समीकरण को यदि आप दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त करना चाहते हैं तो आपको उसका डेल्टा जीरो करना पड़ता है। ठीक है, ये काम ज्यादातर कहां आता है, जब हम सरल रेखा के अंदर दो रेखाओं को गुणनफल करना सीखते हैं, यानी हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में जाते हैं, यानी सरल रेखा युग्म पढ़ते हैं। तो जब हम सरल रेखा युग्म पढ़ते हैं तो हमें समीकरण मिलती है हमेशा इस व्यापक रूप में, और हमें यह पता करना होता है कि क्या यह व्यापक समीकरण दो सरल रेखाओं को निरूपित करेगा या नहीं करेगा। तो उस केस में हमें क्या करना पड़ता है, इसका डेल्टा जीरो। अब डेल्टा जीरो करेंगे तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले उसका डिटर्मिनेंट लिखेंगे, ठीक है, और डिटर्मिनेंट लिख करके उस डिटर्मिनेंट को इस तरीके से हल किया जाता है, जिसका फाइनल रिजल्ट क्या आता है, A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square equals to zero. ठीक है, तो अभी अपन को सिर्फ इतना ही समझना है कि व्यापक समीकरण के गुणनखंड होने हैं। अगर व्यापक समीकरण को दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त अगर करना है तो निश्चित तौर पर हमें उसका डेल्टा क्या करना पड़ेगा, शून्य करना पड़ेगा। अब बच्चों के साथ ये दिक्कत होती है कि जैसे तैसे बेचारे वो ये वाला इक्वेशन तो याद कर लेते हैं, सेकंड डिग्री का व्यापक समीकरण, क्योंकि यही व्यापक समीकरण जो है ये आपका सरल रेखा युग्म को भी प्रदर्शित करता है, यही समीकरण आपके वृत्त के समीकरण को भी निरूपित करेगा, यही समीकरण आपके परवलय को, अति परवलय को और दीर्घवृत्त सबको निरूपित करेगा, यानी सेकंड डिग्री का कोई भी कर्व होगा उसको निरूपित करेगा ये वाला। उसके लिए कुछ कुछ कंडीशंस हैं, ठीक है, उन कंडीशनों के बारे में हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं। तो ये जब हमारा एक चैप्टर आएगा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम जब चालू करेंगे तब हम उसके मैं इसके डिटेलिंग में बात करेंगे कि ऐसा क्यों होता है। अभी तो हमें क्या याद करना है कि अगर इसको रेखीय गुणनखंडों में विभक्त करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके डेल्टा को जीरो करना पड़ेगा। अब जो बच्चे पहली बार इसको देख रहे हैं डिटरमिनेंट को सॉल्व करने का तरीका, तो मैं आपको फिर बताऊं उसको कैसे किया जाता है। सबसे पहले आप ए को लिखेंगे, फिर ए के साथ जो रो है और जो कॉलम है आप इन दोनों को छुपा दें। आपने इसको भी छुपा दिया और आपने इसको भी छुपा दिया, तो जो दिख रहा है उसे लिख ले। मैंने लिखा बी एफ एफ सी लिख दिया, माइनस, फिर मैंने एच लिया, यहां प्लस लेना है, फिर माइनस लेना है और फिर प्लस लेना है, ठीक है। तो यहाँ माइनस एच लिया, फिर मैंने इसको रो, इस कॉलम को छुपाया और इसकी रो को छुपा दिया, तो मुझे दिख रहा है एच एफ जी सी, मैंने एच एफ जी सी लिख दिया। ऐसे फिर मैंने जी लिया और जी वाले को छुपाया और इसको छुपाया, तो क्या मिला, एच बी जी एफ। और उसके बाद मल्टीप्लीकेशन करने का तरीका कैसा है, पहले ये वाला इससे होगा, माइनस ये वाला इससे होगा, ठीक है। उसको सॉल्व करने के बाद हमको ये जो मिला, अगर ये शून्य आ गया तो हमारी जो द्विकोटीय व्यापक समीकरण है, हमारी जो सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन है, ये फैक्टराइज हो सकती है दो लीनियर फैक्टर्स के अंदर, ठीक है। अब हम इसके लिए कुछ एक और शॉर्टकट तरीका भी देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो मैं कोशिश करता हूं आपको यह बताने की कि आखिर अगर यह समीकरण दे रखा हो तो हम इसका डेल्टा कैसे निकालेंगे या इस डिटर्मिनेंट को याद कैसे करेंगे, क्योंकि अगर एंट्री गड़बड़ कर दी आपने, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यहीं आएगा, ठीक है, फिर एच यहां आएगा, एक्स क्या है, एक्स वाई का कॉफिशिएंट है, फिर जी क्या है, एच क्या है, बी क्या है, वो सब निश्चित है यहां पर। तो अगर आपने कोई भी एंट्री इधर से उधर कर दी तो फिर वो डेल्टा नहीं रहेगा। तो इसको याद करने के लिए हम एक छोटी सी ट्रिक बना लेते हैं, क्या कि अ हाईटेक गर्ल, अगर मैं लिखूं उसको तो क्या लिखूंगा, पहले पहले लेटर्स को मैं ध्यान दे रहा हूं, ध्यान से सुनना। A hitech girl having beautiful face going for coaching, समझ में आया? A hitech girl having beautiful face going for coaching. अगर अब मुझे इसको याद करना होता तो मैं इसे कैसे याद करता हूं या कैसे लिखता हूं, मैं अपने मन में ही ये बात बोलता रहता हूं, क्या कि a hitech girl having beautiful face going for coaching. अब अगर आपको ये सेकंड डिग्री की ये वाली जनरल इक्वेशन याद है तो आपको ये ट्रिक आराम से आपका डिटरमिनेंट निकाल के दे देगी, जिसको जब हम हल करते हैं तो हमको क्या प्राप्त होता है, हमको प्राप्त होता है A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square, और इसको हमको क्या करना है, जीरो करना है। डिटरमिनेंट सॉल्व करने का तरीका फिर से समझ लें। आप सबसे पहले ए लिखेंगे, ए लिखने के बाद इसकी रो, इसकी रो और इसके कॉलम को छुपा देंगे, और जो बचेगा उनका मल्टीप्लिकेशन किस रूप में होगा, उनका मल्टीप्लिकेशन ऐसे होगा कि पहले बी जाके सी से मल्टीप्लाई करेगा, माइनस फिर ये वाला इससे जाके मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, माइनस का एच लिखेंगे, प्लस के बाद यहाँ माइनस एच आता है, जब ऐसा लिखेंगे तो ये वाला कॉलम और ये वाला रो छुप जाएगा, फिर जो मल्टीप्लाई होगा वो एच का इसके साथ और जी का एफ के साथ। इस तरीके से ये मल्टीप्लिकेशन करके हमको ये सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन का डेल्टा प्राप्त होता है, ठीक है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि अगर आपको ये वाली इक्वेशन, क्योंकि यही एक ऐसी इक्वेशन है जो बार बार आपके इस्तेमाल में आएगी, ठीक है। मान लीजिए आपको ये याद है और ये आपको पहले डिटरमिनेंट लिखना पड़ेगा, लिखने के बाद इसको हल कर करके यहां तक पहुंचना पड़ेगा। अगर हम किसी ट्रिक से इस वाले इक्वेशन को याद कर लें अगर, तो फिर हमको इस बात से बचना हमारा इससे बचाव हो जाएगा, हमें बार बार डिटर्मिनेंट लिखना नहीं पड़ेगा और डायरेक्ट इसको हम सॉल्व करके ये वाला आंसर लिखें। अब वो जो आया है उसको कैसे याद करेंगे, ठीक है, उसको याद करने की भी ट्रिक बताता हूं मैं आपको। डेल्टा निकालना है हमें, ठीक है, और इक्वेशन हमें क्या दे रखी है, इक्वेशन हमें ये वाली दे रखी है, सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन। अब हम क्या करते हैं, ध्यान से सुनना, क्या हम एबीसीडी जानते हैं अच्छे से? हम जानते हैं कि कौन सा किसके बाद आता है, सही बात। तो मैंने क्या कहा कि चलो चालू करते हैं एबीसीडी सीखना। क्या सबसे पहले ए आ रहा है? आपको कहीं भी इस इक्वेशन में ए दिख रहा है? आप बोलोगे सर बिल्कुल दिख रहा है, ए लिख लिया। फिर देखो कि बी, क्या बी दिख रहा है आपको पूरी इक्वेशन में कहीं पर भी? बिल्कुल दिख रहा है बी, तो मैंने बी भी लिख लिया। फिर मैंने आपसे पूछा कि बी के बाद कौन? सी, सी भी दिख रहा है तो मैंने सी भी लिख लिया। फिर मैंने आपसे बोला डी, अब डी तो यहां पर कहीं दिख ही नहीं रहा है। ई, ई भी समीकरण में कहीं नहीं आया। एफ, आपने बोला सर एफ तो आया, ये रहा एफ। इसका मतलब क्या हुआ कि आपके दो लेटर मिस हो गए, यानी मैंने यहां लिखा ए बी सी आया प्लस दो लेटर मिस हुए थे, डी और ई मिस हो गया था, तो मैंने प्लस डी ई की जगह प्लस टू लिखा। अब मेरे को एफ दिख रहा है तो मैंने वापस से लिखना शुरू करा एफ। फिर देखिए क्या जी दिख रहा है? बिल्कुल जी दिख रहा है। क्या एच दिख रहा है? एच भी दिख रहा है, तो मैंने लिख लिया ए बी सी, दो लेटर मिस हुए डी और ई, तो प्लस टू लिखा उसका और एफ जी एच लिखा, ठीक है। सारे के सारे गुणांक मैंने लिख लिए हैं। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं पेयरिंग करूंगा। इसका पहला अवयव इसके पहले अवयव के साथ जुड़ेगा, मल्टीप्लाई होगा और वो माइनस में आएगा ए एफ, ठीक है। अब ये घात का क्या, इसको दो का क्या करोगे, इस दो को इसकी घात पे डाल दो। ये सिर्फ ट्रिक है याद करने के लिए, एक तरीका बता रहा हूं जिससे आपको याद हो जाएगा। तो A B C plus two F G H आ गया। अब ए एफ के साथ कनेक्ट हुआ, इसके बाद आप बी किसके साथ कनेक्ट करोगे, बी कनेक्ट करोगे जी के साथ, तो आपके पास आ जाएगा माइनस का बी जी स्क्वायर, ठीक है जी। और फिर आखिरी क्या है, सी है, तो आप सी को किससे कनेक्ट करोगे, सी को कनेक्ट करोगे एच के साथ, तो आपके पास आ जाएगा माइनस का सी एच स्क्वायर। तो अगर आपको वो इक्वेशन याद है और आपको सिर्फ डेल्टा लिखना हो डायरेक्ट, तो भी आप लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, हम एक बार और लिख के देख लेते हैं फटाफट। हम उसे कैसे याद करेंगे, हम बोलेंगे डेल्टा इज इक्वल्स टू क्या आएगा, ए बी सी डी बोलना है, तो ए आएगा, बी आया है, सी आ रहा है, मगर डी और ई नहीं आ रहे हैं, इसलिए प्लस टू, फिर आ रहा है एफ आ रहा है, जी आ रहा है और एच आ रहा है। यहां तक की बात होने के बाद पेयरिंग स्टार्ट करेंगे, पहला पहले के साथ, दूसरा दूसरे के साथ, तीसरा तीसरे के साथ, माइनस में, तो माइनस का ए एफ स्क्वायर, ये पावर पे जा रही है क्योंकि इसी के साथ टू मल्टीप्लाई है, माइनस बी जी स्क्वायर और minus C H square equals to zero.
ये आपका सेकंड डिग्री जनरल इक्वेशन का क्या बन गया, डेल्टा बन गया। ठीक है, तो आप चाहें तो उसको डिटरमिनेंट फॉर्म में भी याद कर लें। A high, a hitech girl having beautiful face going for cinema, going for coaching, going for coffee, whatever you wanted. और उसके बाद अगर आप उसको से उसकी जगह पर आप डायरेक्ट लिखना चाहें तो ये ट्रिक से आप उसको डायरेक्ट लिख सकते हैं। अब मैंने जो बोला ये रेखीय गुणनखंड है, यही आपका क्या है, वृत्त है, यही आपका क्या है, परवलय है, यही आपका क्या है, अतिपरवलय है, यही आपका क्या है, सरल रेखा युग्म भी है। तो अभी जो हमें बात करनी है वो डेल्टा इक्वल्स टू जीरो के लिए करनी है। हालांकि मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं इसमें जल्दी जल्दी में, ताकि आपको याद रहे कि ये कैसे होता है। अगर अपन को सेकंड डिग्री जनरल इक्वेशन दे रखा है ना, a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c is equals to zero, ठीक है। तो इसका दो ही केस बन सकते हैं कि या तो इसका डेल्टा जीरो हो या तो इसका डेल्टा जीरो ना हो, या तो इसका डेल्टा जीरो हो और या तो इसका डेल्टा जीरो ना हो। अगर इसका डेल्टा जीरो है तो ये रेखा युग्म का समीकरण है। किसका समीकरण है? रेखा युग्म का। हालांकि और भी कंडीशन होती है, लेकिन वो हम कब पढ़ेंगे, जब हम सरल रेखा पढ़ रहे होंगे, तब हमें ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि डेल्टा इक्वल टू जीरो में और क्या कंडीशनें चलती हैं। ठीक है, अगर डेल्टा जीरो हो गया तो आपका रेखा युग्म का समीकरण आएगा, और अगर आपका डेल्टा जीरो नहीं होता है, भाई अगर डेल्टा जीरो नहीं होता है तो फिर ये क्या बन सकता है, यही आपका वृत्त बन सकता है, यही आपका परवलय बन सकता है, यही आपका दीर्घवृत्त बन सकता है, और यही आपका अतिपरवलय बन सकता है। ये जो कंडीशन है कि इसमें क्या होता है और क्यों, कब ये आ, आपका वृत्त बनेगा, कभी परवलय बनेगा, कभी आपका ये दीर्घवृत्त बनेगा और कभी आपका अतिपरवलय बनेगा, ये कंडीशन हम कहाँ पढ़ेंगे, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ेंगे। बस अभी हमको क्या याद करना है कि अगर डेल्टा जीरो है तो रेखा युग्म का समीकरण चला गया, यानी दो रेखाओं को गुणनफल के रूप में लिखा जाएगा, और अगर डेल्टा जीरो नहीं है तो वृत्त हो सकता है, वो परवलय हो सकता है, वो दीर्घवृत्त हो सकता है या अतिपरवलय। ठीक है, अगर इसकी कंडीशन के बारे में बात करूं तो ये हो जाएगा कि h बराबर जीरो हो जाए और a बराबर b हो जाए। ये कंडीशन है, बता रहा हूं बेटा मैं आपको। अगर ये अतिपरवलय बनना है, परवलय बनना है तो एच स्क्वायर बराबर ए बी हो जाए, अगर इसको बनना है तो h square less than a b हो जाए, और अगर ये बनना है तो h square greater than a b हो जाए। ये कंडीशन है कि आपका ये जो द्विघात का व्यापक समीकरण है वो इतने सारे वक्रों को निरूपित करता है। ठीक है, इस पर देखिए सवाल कैसे बनेगा।
इस पॉइंट पर अपन सवाल बनाए। अपन ने कहा मान लीजिए क्वेश्चन आया कुछ इस तरह का, क्या three x square plus four x y plus y square plus x minus three y minus दस बराबर जीरो दो रेखीय गुणनखंड में विभक्त हो सकती है। ये हमारा क्वेश्चन है कि क्या या हमें ये सिद्ध करना है कि ये जो आपकी समीकरण दी गई है ये समीकरण दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त हो सकती है। ठीक है, अब अपन क्या करें, इसको हम इसको कंपेयर करेंगे a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो से। ठीक है, अब इस समीकरण को इस समीकरण को आपको तुलना करना है और ए बी सी और एफ जी एच के मान ज्ञात करने हैं। तो जरा यहां से देखें, ए बराबर मुझे साफ साफ दिख रहा है कि वो तीन होगा, टू एच का मान निश्चित तौर पर चार आ रहा है तो हमको मिलेगा एच बराबर दो, तो आपका ए बराबर तीन आ गया, एच बराबर दो आ गया। ऐसे ही बी वाई स्क्वायर और उधर है वाई स्क्वायर, तो आप बोलेंगे कि बी का मान कितना आएगा, वन आएगा, बी का मान वन आ गया। <clears throat> इसके बाद आप देखें टू जी एक्स और उधर एक्स है, तो अपन क्या बोलेंगे कि टू जी का मान जो होगा वो वन के बराबर है, तो इससे जी का मान आपको एक बटे दो मिल गया। इसके बाद आपने क्या कहा, टू एफ वाई, तो टू एफ का जो मान है वो आपका माइनस तीन के बराबर है, तो एफ बराबर आपका माइनस तीन बटे दो आ गया, और सी जो आपको दे रखा है वो माइनस दस दे रखा है, तो सी का वैल्यू माइनस दस आ गया। ये हमने सारे मान निकाल लिए। हमने कहा ए तीन है, एच दो है, बी एक है, जी एक बटे दो है, एफ माइनस तीन बटे दो है और सी क्या है, माइनस दस। अब हम ये देखना चाहते हैं कि क्या ये रेखीय गुणनखंड में परिवर्तित होगा या नहीं होगा। तो हमने अभी ट्रिक क्या सीखी थी, हमने सीखी थी A B C plus two F G H minus का ए एफ स्क्वायर माइनस का बी जी स्क्वायर माइनस का सी एच स्क्वायर और इसको शून्य के बराबर होना चाहिए। अब ए देखें, ए कितना है तीन, इंटू बी कितना है आपका वन, इंटू सी कितना है आपका माइनस दस, ये तो आपका एक हो गया, प्लस टू इंटू एफ का मान माइनस तीन बटे दो, जी का मान एक बटे दो और एच का मान कितना था, एच का मान दो था, माइनस ए कितना था अपना तीन, एफ कितना था माइनस तीन बटे दो, यानी माइनस तीन बटे दो का होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा हमें इसे। फिर क्या आएगा आपका माइनस का बी जी स्क्वायर, तो माइनस बी कितना है वन और जी कितना था वन बाई टू, तो वन बाई टू का होल स्क्वायर, और फिर कितना था, माइनस का c, तो माइनस और c खुद ही माइनस दस था तो c को माइनस दस लिख लिया, और c के साथ कौन था, h स्क्वायर, h का मान कितना था दो, तो दो का स्क्वायर। अब इसे चेक कर लेते हैं, ये कितना आ गया, तीन इंटू वन इंटू then यानी माइनस का तीस, यहां से दो कैंसिल, यहां से दो कैंसिल, तो यहां आ गया माइनस का तीन, फिर आएगा माइनस का तीन इंटू नौ बटे चार, फिर आ गया माइनस का एक बटे चार, और फिर आ गया माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये प्लस और चालीस यानी ये चालीस आ गया। ठीक है, अब जरा देखें ये क्या बना, माइनस का थर्टी थ्री तो बना हुआ है ये माइनस, ये कितना आ गया सत्ताईस बटे चार है, तो माइनस का ट्वेंटी सेवन बाई फोर, माइनस का वन बाई फोर और प्लस का चालीस आ रहा है। ठीक है, तो ये आ गया माइनस का तैंतीस, इसका अगर अपन एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, चार एलसीएम आ जाएगा, और माइनस सत्ताईस और माइनस एक माइनस अट्ठाईस हो जाएगा, माइनस अट्ठाईस से माइनस सात और प्लस का चालीस आ गया, तो माइनस तैंतीस और माइनस सात माइनस चालीस, माइनस चालीस प्लस चालीस बराबर शून्य। इसका मतलब ये जो आपको समीकरण दी गई है ये दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त हो सकती है। ठीक है, अब इसमें क्या कर सकता है सवाल, सवाल ये कर सकता है अगर पूछा जाए तो, मान लीजिए इस तीन की जगह पर मैं क्या दे दूं, मैं दे दूं बी, यानी ये तीन जो दे रखा है इसकी जगह बी दे दूं, या मान लीजिए फोर की जगह पर मैंने ए दे दिया और मैंने पूछा कि ए के किस मान के लिए, ए के किस मान के लिए ये समीकरण जो है वो दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त हो सकती है। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको तो इसको सॉल्व करना है और सॉल्व करके सीधे सीधे उस अननोन की वैल्यू निकाल देनी है। ठीक है, ये सवाल क्लियर हुआ। इसमें सिर्फ ध्यान क्या रखना है कि ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन आपको याद करनी पड़ेगी और इस इक्वेशन में ए बी सी के मान बड़े प्रॉपरली आपको इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करना है और बाकी सिर्फ क्या है, कैलकुलेशन है। और कैलकुलेशन में एरर ना हो इसके लिए सिर्फ एक ही तरीका है, वो ये कि आप क्वेश्चन पर बहुत फोकस करके कैलकुलेशन करें, हर स्टेप को लिखें। अपन ये सोचे कि अगर ये स्टेप लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, मैं ये बोलता हूं कि अगर आप स्टेप सारे लिखते हैं तो आपके एरर के चांसेस जो होते हैं वो बहुत कम होने लग जाते हैं, क्योंकि आपकी आदत है हर कैलकुलेशन को करने की। तो मन में कुछ ना करें, जो जरूरत है उसे एक बार लिख लें, क्योंकि गलत हो गया अगर तो हमको रिटर्न में वापस लाना पड़ेगा पूरा कैलकुलेशन। उससे ज्यादा अच्छा है कि हम एक दस सेकंड के लिए पंद्रह सेकंड एक्स्ट्रा लगा करके और इस बात को अश्योर कर लें कि हमारी कैलकुलेटिव वाले पार्ट में हमको कोई गलती नहीं हो रही है। ठीक है, एक और सवाल इसी पे ट्राई करते हैं। क्वेश्चन इस पर ऐसे आ गया, मान लीजिए मैंने कहा कि x square plus two h x y minus y square minus two x plus का आपका आ गया फोर वाई माइनस थ्री बराबर जीरो को रेखीय गुणनखंड में, रेखीय गुणनखंड में विभक्त किया जा सकता है, रेखीय गुणन में विभक्त किया जा सकता है, तो h का मान ज्ञात करें, तो h का मान ज्ञात करें। ठीक है, तो हमको किसका मान निकालना है, h का मान ज्ञात करना है। अब कैसे निकालें h का मान? हमने कहा अगर h के मान को ज्ञात करना है तो कैसे करेंगे, हम पहले इसको कंपेयर करेंगे a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y और प्लस सी बराबर जीरो से। ये इक्वेशन आपको याद रखनी पड़ेगी बेटा, ठीक है। अब कंपैरिजन में आप a का वैल्यू बता दे फटाफट, a का वैल्यू आपको साफ साफ दिख रहा है वन, टू एच तो टू एच ही है, तो अपन को उसको h को h ही रखना पड़ेगा क्योंकि h का मान को अपन h से ही कंपेयर कर रहे हैं, तो h is h। इसके बाद आपका क्या आ गया, b जो आएगा वो माइनस वन दिख रहा है मुझे। इसके बाद two g x, two g x minus two x से कंपेयर होगा तो g का मान निश्चित तौर पर माइनस वन दिख रहा है मुझे। टू एफ चार से कंपेयर होगा तो मेरे को f का मान दो दिख रहा है, ठीक है, और c बराबर माइनस तीन दिख रहा है। फिर मैंने बोला इसका डेल्टा निकाल लो, तो इसका डेल्टा क्या होगा, ए बी सी, दो लेटर मिस, फिर आ गया एफ जी एच माइनस का ए एफ स्क्वायर माइनस का बी जी स्क्वायर और माइनस का सी एच स्क्वायर, और इसका मान को निश्चित तौर पर शून्य होना पड़ेगा, तभी ये दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त हो सकती है, ठीक है। अब मान रख देते हैं, डेल्टा बराबर ए कितना है वन, बी कितना है माइनस वन, सी कितना है minus three, plus two into F का मान कितना है, एफ का मान है दो, जी कितना है माइनस एक, और एच कितना है, एच एच ही है, माइनस ए वन है, एफ कितना है दो, तो दो का स्क्वायर कर देते हैं यहां पर, माइनस बी कितना है माइनस वन, तो यहां माइनस वन लिख लेते हैं, और जी भी कितना है माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर कर देते हैं, और आखिरी में क्या है माइनस का सी एच स्क्वायर, तो अपन यहां लिखेंगे माइनस सी कितना है माइनस तीन और एच स्क्वायर का एच स्क्वायर, और ये आपका क्या हो जाना चाहिए, जीरो हो जाना चाहिए, ठीक है। अब इसको क्या करें, <clears throat> सॉल्व करेंगे, तो minus three into minus one यानी थ्री, थ्री इंटू वन यानी है तो थ्री आ गया, दो और दो चार, वो भी कैसा माइनस का, तो यहां पर अपन क्या लिख दें माइनस का फोर एच। इसके बाद माइनस का चार, माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, one into minus one minus one minus minus plus one हो जाएगा, और यहां क्या आ जाएगा, प्लस का three h square is equal to zero आ रहा है। अब जरा देखें ये कितना आ गया, माइनस चार प्लस एक, माइनस चार और प्लस एक यानी माइनस तीन, माइनस तीन प्लस तीन से साफ हो गया, तो आपके पास बच गया थ्री एच स्क्वायर और माइनस का four h is equal to zero. यहां से आप एच कॉमन ले सकते हैं, तो आ गया three minus four h is equal to zero, तो एच बराबर जीरो और एच बराबर आपका कितना आ गया, तीन बटे चार। तो एच के ये दो मान हैं जिससे कि ये जो समीकरण मैंने दी है ये दो रेखीय गुणनखंडों में विभक्त हो सकती है। तो इस पर जो सवाल अभी द्विघात में बन सकता है वो इसी रूप में बन सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी, और अपन कहें कि अपना नेचर ऑफ द रूट्स का सबसे आखिरी प्रॉपर्टी जो है, या आखिरी जो हमारा नेचर ऑफ द रूट्स है, मूलों की जो प्रकृति है, वो लिखें। वो है यदि कोई द्विघात समीकरण x के दो से अधिक दो से अधिक मूलों के लिए दो से अधिक मूलों के लिए संतुष्ट हो जाए, संतुष्ट हो जाए, दो से अधिक मूलों के लिए क्या हो जाए, संतुष्ट हो जाए, ठीक है, तब वह सर्वसमिका कहलाती है, तब वह सर्वसमिका कहलाती है। सर्वसमिका को हिंदी में क्या बोलते हैं हम? सर्वसमिका को हम बोलते हैं आइडेंटिटी। इसको हम क्या बोलते हैं? आइडेंटिटी। सो ये इक्वेशन नहीं है, वो एक्सप्रेशन भी नहीं रहेगा, वो बन जाएगी आइडेंटिटी, जो कि अब जब ये बनी गई है तो जो कि x के सभी वास्तविक मानों के लिए के लिए संतुष्ट होगी, संतुष्ट होगी, जो कि x के सभी वास्तविक मानों के लिए संतुष्ट होगी। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि ax square plus b x plus c बराबर जीरो के दो से अधिक मूल आ रहे हैं, तो a बराबर b बराबर c बराबर जीरो है, जो कि इसको क्या बनाएगा, सर्व समीका बनाएगा। कंडीशन इसको क्या बना देगा, सर्वसमीका बना देगा। क्यों? क्योंकि आपका a, b और c खुद ही जीरो हो रहे हैं। अब अगर आपका a, b और c खुद से ही शून्य हो गए हैं तो आप x के मान चाहे कुछ भी डाल लें, आपका जो ये समीकरण है वो x के सभी मानों पर शून्य देगा, क्योंकि a भी शून्य है, b भी शून्य है और c भी शून्य है। अब इस प्रॉपर्टी को समझे कैसे? देखिए, आपको एक द्विघात समीकरण दी गई, उस द्विघात समीकरण के आपने मूल निकालने की कोशिश करी। जब आप मूल निकाल रहे थे तो हमने ये बात पहले ही कर ली थी कि अगर आपका द्विघात समीकरण है तो इसमें मूलों की संख्या दो ही होगी, चाहे वास्तविक हो चाहे अवास्तविक हो, चाहे समान हो चाहे भिन्न हो, मूलों की संख्या निश्चित थी कि दो था। पर आपने देखा कि जब आप x के मानों को निकालने की कोशिश कर रहे थे या x के मान निकाल रहे थे तो आपने क्या पाया कि ये जो समीकरण है ये दो से अधिक मूलों के लिए संतुष्ट हो रही है। अब अगर ये दो से अधिक मूलों के लिए संतुष्ट हो रही है तो क्या होगा, तो फिर हम बोलेंगे कि वो द्विघात समीकरण नहीं है, वो एक द्विघात सर्वसमिका है, एक आइडेंटिटी है जो कि x के सभी वास्तविक मानों के लिए सत्य होगी। अब x के सभी वास्तविक मानों के लिए सत्य कब हो सकती है? जब x स्क्वायर का गुणांक, x का गुणांक और ये जो कांस्टेंट है ये तीनों अपने आप क्या बन रहे हो, शून्य बन रहे हो। अभी अपने आप शून्य बन गए तो आप x का मान कुछ भी रखें, क्या फर्क पड़ता है, आपका जो आपका LHS है वो तो हमेशा ही कैसा आएगा, वो शून्य ही आएगा। ठीक है, तो x के सभी मानों के लिए वास्तविक हो जाती है। ठीक है, इस पर अपन एक सवाल करके देखते हैं ताकि ये कैसे होता है ये हम समझते हैं। ठीक है, मान लीजिए प्रश्न है हमारा, एक क्वेश्चन हमने लिया कि आपका है x minus a, a times of x minus a, x minus b upon, या इसको x minus b ले लेते हैं, इसको x minus c ले लेते हैं। ये दो रेखीय गुणनखंड है जिनका गुणनफल कर रहा हूं मैं, और उससे क्या बनेगा, द्विघात बनेगा, और a, b और c जो है वो नंबर्स हैं। ठीक है, और मैंने नीचे ले लिया a minus b और a minus c प्लस, फिर मैंने एक और द्विघात लिखी b लिख करके x minus a, x minus c, और मैंने यहां पर क्या लिख दिया b माइनस ए, और ये तो नंबर है, b माइनस ए भी एक नंबर होगा और b माइनस सी भी एक नंबर होगा, प्लस मैंने लिख दिया c, और एक और द्विघात समीकरण मैंने लिखी x minus a into x minus b, ये द्विघात समीकरण बनेगी, और जो नीचे नंबर आ रहा है वो मान लीजिए आ रहा है c माइनस ए और c माइनस बी, और दैट इज इक्वल्स टू मैंने कह दिया x है। तो देखिए क्या हो रहा है बच्चों, कि ये एक द्विघात समीकरण बन रही है, क्योंकि a b और c अगर अंक हैं तो a माइनस बी का भी कोई अंक आएगा, a माइनस सी का भी कोई अंक आएगा, वो अंक गुणा हो जाएंगे, a को विभाजित कर देंगे और वो इस द्विघात में गुणा हो जाएगा, ठीक है। फिर ऐसे ही यहां पर भी b माइनस ए और b माइनस सी दो अंक बनाएंगे, वो अंक b को विभाजित करेंगे और ये अंक इस द्विघात समीकरण के अंदर गुणा हो जाएगा, ठीक है। फिर जो तीसरा समीकरण आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी दो अंक बनाएंगे, c को विभाजित करेगा, एक अंक आएगा, वो अंक x minus A into x minus B से बनने वाली द्विघात समीकरण में गुणा हो जाएगा। अब आप जब तीन द्विघातों को जोड़ोगे तो क्या बन रहा होगा, एक द्विघात समीकरण ही बन रही होगी। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि आपका जो एल एच एस लिखा हुआ है वो एक द्विघात समीकरण है। अभी आर एच एस में जीरो नहीं है, वहां क्या लिखा हुआ है, x, तो यहां पर x का पद आया होगा इधर की तरफ आपके एल एच एस में, तो जब आप x उधर से इधर लाओगे तो क्या होगा कि वो x के गुणांक को या तो सब्ट्रैक्ट कर लेगा या जोड़ मतलब ऐड कर लेगा, ठीक है। तो आपका ये जो पूरा का पूरी चीज लिखी गई है वो एक द्विघात समीकरण को रिजेंबल करती है, ठीक है। अब हमने बोला इसमें क्वेश्चन क्या है, x के कितने वास्तविक मान उपरोक्त समीकरण को संतुष्ट करेंगे, संतुष्ट करेंगे। और ये सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, तो मैंने ऑप्शन आपको ए दिया एक, ऑप्शन बी दिया दो, ऑप्शन सी दिया तीन और ऑप्शन डी दिया ऑल, ठीक है। और मैंने आपसे बोल दिया कि ये क्वेश्चन कैसा है, सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, यानी इसका एक ही उत्तर सही है, ठीक है। It's a single choice question, ठीक है। अब देखें मैंने क्या करा, इस सवाल को हिम्मत तो मेरी नहीं हो रही कि मैं इनको मल्टीप्लाई करूं, एलसीएम लूं और या कुछ करूं, तो मैंने ऐसे हिट एंड ट्रायल मोड पर क्या करा, मैंने x बराबर a रख के देखा। मैंने कहा x बराबर a रख के देखें। जब आप x बराबर a रखेंगे तो बताओ समीकरण क्या बनेगी, यहां आएगा a, a minus b, a minus c बटे में नीचे भी क्या आ रहा है, a minus b, a minus c plus b into zero, यानी सब कुछ जीरो। अगर यहां पर a माइनस ए जीरो हो गया तो जीरो इंटू सब कुछ जीरो होने वाला है। प्लस ऐसे देखो a माइनस ए जीरो हो गया तो आप लिखोगे c इंटू जीरो बराबर x की जगह पर अपन ने क्या रखा है, a रखा है, तो क्या मिला मुझे, a बराबर a मिला, यानी मेरी समीकरण हो गई संतुष्ट। अब अगर मेरी समीकरण संतुष्ट है इसका मतलब x बराबर a मेरा एक मूल है, ठीक है। अब मैंने क्या करा, x बराबर b वाला मूल लेते हैं। अब हम x बराबर b रखेंगे तो देखिए b रखने पर क्या होगा कि ये जो समीकरण है ये शून्य हो गई। यहाँ पर इस वाले पार्ट को देखें कि ये b माइनस बी की वजह से जीरो और जीरो यानी सब कुछ जीरो, यहां बचेगा प्लस का b into b minus a b minus c upon नीचे भी आ जाएगा b minus a into b minus c.
प्लस वहां पर भी b माइनस बी रखूंगा तो जीरो हो जाएगा, that is equal to b। तो हमें मिल गया b बराबर b, यानी मेरी समीकरण x बराबर b पर भी संतुष्ट हो गई। ठीक है, यानी मुझे द्विघात के कितने मूल मिल गए, दो मूल तो मिल ही चुके हैं। पर जिस पैटर्न को मैं फॉलो कर रहा हूं उस पैटर्न पर मैंने x बराबर c भी रख करके देखा। जब x बराबर c रखा तो मेरा पहला पद शून्य हुआ, मेरा दूसरा पद भी शून्य बना, लेकिन मेरा तीसरा पद बना c, c minus a, c minus b बटे नीचे आ गया c minus a, c minus b is equal to ये c आ गया, ये और ये कट गया और आपको फिर से मिल गया c बराबर c। यहां पर भी ध्यान देंगे तो ये और ये कट गया, ये और ये कट गया, तो b बराबर b आया, यहां c बराबर c आया, मतलब मेरा समीकरण फिर से संतुष्ट हो गया। अब अगर मेरा समीकरण संतुष्ट हो गया है तो मेरे x के कितने मान आए हैं, मेरे मान आए हैं a, b और c। तीन मानों पर मेरी द्विघात समीकरण क्या हो रही है, संतुष्ट हो रही है। मैंने क्या बोला था कि ये द्विघात समीकरण अगर दो से अधिक मूलों के लिए संतुष्ट होती है, इसका मतलब वो द्विघात सर्वसमिका बन गई है जो x के सभी वास्तविक मानों के लिए सत्य है। अब अगर ये मल्टीपल चॉइस होता तो सारे आंसर राइट होते कि एक के लिए भी सत्य है, दो के लिए भी सत्य है, तीन के लिए भी सत्य है और ऑल के लिए भी सत्य है। पर मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला कि ये क्या है, सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, मतलब एक ही ऑप्शन इसका राइट होगा। तो हम तीन को न करके सबसे अच्छे उत्तर को देंगे क्या, x के सभी मानों के लिए जो ये समीकरण है ये क्या है, सत्य है। For all values of x ये जो इक्वेशन है वो ट्रू है। ठीक है, क्यों क्या होता है कि अगर आपने कहा a x square plus b x plus c बराबर जीरो, दो से अधिक मूलों के लिए क्या हो रही है, संतुष्ट हो रही है, तो हम क्या बोलते हैं कि ए भी, बी भी, सी भी, ये तीनों ही क्या बन रहे हैं, शून्य बन रहे हैं। और अगर ए, बी और सी शून्य हो गया तो x का कोई भी मान आप डालो a x square plus b x plus c, तो x के सभी मानों के लिए जीरो बनेगी बनेगी, क्योंकि ए भी जीरो हो रहा है, बी भी जीरो हो रहा है और सी भी जीरो हो रहा है। अब कई बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर हमको कैसे पता चलेगा कि भाई ए, बी और सी शून्य हो रहे हैं। ठीक है, अपन उसको भी प्रूव करते हैं और उस पर कैसे सवाल बनेगा। एक तो इस तरह का सवाल है और एक उस कॉन्सेप्ट पर कैसे सवाल बनेगा उसे भी देखते हैं। हमने कहा देखो क्या है बेटा, अपन इसको प्रूफ करके देखते हैं। <clears throat> माना कि एक द्विघात समीकरण मुझे दी गई है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, एक्स के तीन मान कौन से हैं, अल्फा, बीटा और गामा पर संतुष्ट हो रही है, ठीक है, यहां पर संतुष्ट हो रही है, ठीक है। तो अगर ये संतुष्ट हो रही है तो आप क्या लिखेंगे कि सर अगर संतुष्ट हो रही है तो a alpha square plus B alpha plus C बराबर जीरो होगा, बोलो यस और नो। फिर <clears throat> अपन बीटा डालेंगे तो भी संतुष्ट होगा, तो अपन बोलेंगे a beta square plus B beta plus C बराबर भी जीरो होगा, बोलो सही बात है। और अपन जब तीसरा मान डालेंगे तो अपन को क्या मिलेगा, a gamma square plus B gamma plus C बराबर जीरो, ठीक है जी। इन इक्वेशंस के अपन ने नंबर मान लिए कि मान लो ये इक्वेशन नंबर वन है, ये इक्वेशन नंबर टू है, ये इक्वेशन नंबर थ्री है, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूं, सबसे पहले मैं कह रहा हूं आप वन माइनस टू कर दो, क्या कर दो, एक में से दो को घटा दो, घटाए, जब घटाएंगे तो देखो क्या मिलेगा, ए कॉमन आ जाएगा, यहां आ जाएगा alpha square minus beta square plus मैं बी कॉमन लूंगा तो क्या आ जाएगा, अल्फा माइनस बीटा, और सी माइनस सी जीरो हो जाएगा तो ये इज इक्वल टू जीरो। अच्छा, अब जरा देखें यहां पर मैंने कहा अल्फा माइनस बीटा कॉमन आ जाएगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा बोलो, a times of alpha plus beta बचेगा एंड प्लस बी बचेगा। हमको प्रश्न में क्या बोला गया है कि तीन मान है, अलग अलग मान है, ठीक है। तो आप ये बोल रहे हैं कि alpha is not equal to beta, alpha का मान बीटा के बराबर नहीं हो सकता। अगर अल्फा का मान बीटा के बराबर नहीं हो सकता तो ये पद शून्य नहीं बन सकता। अब अगर ये पद शून्य नहीं बनेगा तो हम क्या बोलेंगे कि a times of alpha plus beta plus B बराबर जीरो आएगा। मान लीजिए इक्वेशन नंबर चार आ गया। सिमिलरली अगर मैं आपसे बोलूं कि अपन क्या करते हैं, टू माइनस थ्री करते हैं, ठीक है। अब लॉजिकली टू माइनस थ्री भी वही काम करेगा, इसको इसको सब्ट्रैक्ट करेगा तो क्या आएगा, मैं डायरेक्ट लिख दूं क्या, <clears throat> मैं ये कंडीशन लिख देता हूं कि जो बीटा है अगर वो गामा के बराबर नहीं है तो इसको हल करने पर आपकी जो समीकरण बनेगी घटाने पर वो क्या बनेगी, वो बनेगी a times of beta plus gamma plus और फिर आ जाएगा b is equal to zero. इस इक्वेशन को अपन ने इक्वेशन नंबर पांच मान लिया, ये चार है। अब आप क्या करो, चार और पांच को भी सब्ट्रैक्ट करके देख लो, फोर माइनस फाइव को सब्ट्रैक्ट कर लो। फोर माइनस फाइव को जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो देखो ध्यान से क्या आ जाएगा, a alpha plus a beta plus B minus a beta minus a gamma minus B is equal to zero हो रहा है। तो देखो बी और बी तो कट ही गया, यहां क्या आ गया, ए बीटा और ए बीटा भी कट ही गया, ए कॉमन लेने पर कितना आ गया, alpha minus gamma, alpha minus gamma बराबर जीरो। अब हमको ये मालूम है कि alpha is not equal to gamma, alpha की वैल्यू गामा के बराबर नहीं है, तो अल्फा अगर गामा के बराबर नहीं है तो आपके ए को ही क्या होना पड़ा, शून्य। अब अगर ए शून्य हो गया तो इसको इसमें डाल के देखो, a शून्य हो गया तो अगर a शून्य हो गया तो फिर इससे रिजल्ट आएगा कि आपका b भी शून्य होगा। भाई a शून्य होने से ये वाला पद क्या हो गया, शून्य हो गया, तो b भी शून्य आएगा। अगर a शून्य आप यहां डाल दो तो देखो कि आपका b भी क्या आ गया, शून्य आ गया। अब अगर a भी शून्य आ गया और b भी शून्य आ गया तो किसी भी समीकरण में डाल के देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा कि c भी क्या आ गया, शून्य आ गया। तो हम क्या बोलते हैं कि यदि कोई द्विघात समीकरण या द्विघात के रूप में कोई समीकरण दी गई हो और वो यदि x के दो से अधिक मानों के लिए क्या हो जाए, संतुष्ट हो जाए, दो से अधिक मानों के लिए वो क्या हो जाए, संतुष्ट हो जाए, तो हम क्या बोलते हैं कि वो एक सर्वसमिका है, वो एक आइडेंटिटी है और जो कि x के सभी वास्तविक मानों के लिए सत्य है। क्यों सत्य है? क्योंकि उस द्विघात का a, b और c तीनों ही अपने आप में शून्य है। तो अगर x का मान आप कुछ भी डालेंगे तो x स्क्वायर में कोई भी नंबर आएगा वो a से जीरो हो जाएगा, x में जो भी नंबर आएगा वो b से जीरो हो जाएगा और c तो अपने आप शून्य बन ही जा रहा है, तो x के सभी वास्तविक मानों के लिए सत्य हो जाएगा। अब इस पर सवाल कैसे बनेगा? मान लीजिए क्वेश्चन आया p के किस मान के लिए, p के किस मान के लिए समीकरण p minus one into x square plus two p plus one into p minus one into x plus p square minus one बराबर जीरो, एक या तो क्वेश्चन आ जाए सर्वसमिका बनेगी, एक सर्वसमिका है, या क्वेश्चन ये आ जाए कि समीकरण के दो से अधिक मूल प्राप्त होंगे। लैंग्वेज का खेल है, वो किस तरीके से देता है प्रश्न में वो डिपेंड करता है। तो अपन ने दो तरीके से बढ़ा कि पी के किस मान के लिए समीकरण दिस एक सर्वसमिका है, सर्वसमिका का मतलब भी समझ में आ रहा है, या पी के किस मान के लिए समीकरण के दो से अधिक मूल प्राप्त होंगे। अब हमें मालूम है कि दो से अधिक मूल प्राप्त होना है, इसका मतलब सर्वसमिका बनना है। अब अगर सर्वसमिका बनना है तो सर्वसमिका का एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स का गुणांक और कांस्टेंट तीनों ही क्या बनने वाले हैं, शून्य। इसका मतलब आपको p माइनस वन को जीरो रखना है, तो पहले कंडीशन में p बराबर वन आ गया। फिर आप दूसरे कंडीशन में क्या करोगे, आप बोलोगे कि सर ये वाला टर्म भी जीरो बनना है, तो two p plus one इंटू पी माइनस वन को जीरो रखना है, तो यहाँ p बराबर वन और माइनस वन बाई टू भी आ जाएगा, ठीक है। और फिर तीसरे केस में जब आप सॉल्व करेंगे तो क्या बोलोगे कि भाई p स्क्वायर माइनस वन को शून्य रखना है, तो आपका p बराबर वन और माइनस वन आएगा। अब जरा देखिए ध्यान से, यहाँ पर खासियत है इनकी कि यहाँ p बराबर वन है, यहाँ पर भी p बराबर वन है और यहाँ पर भी p बराबर वन है। तो यदि मैं p बराबर वन लूंगा तो आप देखें कि हर गुणांक जो है वो अपने आप स्वतः ही क्या बन रहा है, शून्य बन रहा है। और जैसे ही मैं ये p बराबर वन रखूंगा तो ये जो मेरी समीकरण है ये सर्वसमिका में परिवर्तित हो जाएगी और मुझे x के दो से अधिक, मेरे को x के सारे वास्तविक मान अपने उत्तर में प्राप्त हो जाएंगे। तो हमारा जो आंसर जाएगा वो क्या आएगा, p बराबर वन आएगा, ठीक है। तो ये जो हमने अभी पढ़े हैं, ये हमने चौदह पॉइंट जो पढ़े हैं, ये चौदह है हमारे नेचर ऑफ द रूट्स, यानी हमारे जो द्विघात समीकरण है उनके मूलों की प्रकृति है। मैं आपको एक छोटा सा रिकैप देता हूं ताकि आपको याद रहे कि किस ऑर्डर पर मैंने कैसे पढ़ाया था। मैंने आपको पहले बताया था d ग्रेटर देन जीरो, उस पर मूल वास्तविक तथा भिन्न होते हैं। फिर हमने दूसरा पढ़ा था क्या कि d बराबर जीरो मूल वास्तविक तथा समान होते हैं, d लेस देन जीरो मूल अवास्तविक होते हैं। और चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने पढ़ा था कि अगर प्रश्न सिर्फ यह कहता है कि मूल वास्तविक हैं, सिर्फ प्रश्न यह कहे क्या कि मूल वास्तविक हैं, तो हम d ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो बोलते थे, क्योंकि हमें वास्तविक बोला गया है, हमें पता नहीं है कि भिन्न है या समान है, ठीक है। पांचवें पॉइंट में हमने बोला था कि यदि किसी समीकरण का एक मूल शून्य होगा तो उसका जो कांस्टेंट पद है, जो नियतांक है, वो शून्य हो जाएगा। और मैंने ये बोला था पीछे से शून्य होना शुरू होता है, तो यदि दो मूल शून्य होंगे, जो मेरा छठा पॉइंट था कि यदि दो मूल शून्य होंगे तो इसका मतलब बी भी शून्य और सी भी शून्य। सातवां पॉइंट हमने बोला था कि यदि किसी द्विघात के रूप में दी गई समीकरण a x square plus b x plus c equal to zero में एक मूल अनंत पे जा रहा हो तो उसका ए शून्य हो जाएगा, अर्थात वो द्विघात समीकरण नहीं है, वो रेखीय समीकरण है। हमको बताया जा रहा है कि अनंत पे जा रहा है, क्योंकि अनंत कोई नंबर नहीं है, तो अगर कोई मूल अनंत पे जा रहा है इसका मतलब ये जो द्विघात समीकरण है ये द्विघात नहीं है, ये रेखीय समीकरण है, ठीक है। इसके बाद हमने जो पॉइंट पढ़ा था, आठवां पॉइंट, वो क्या था कि यदि दोनों ही मूल अनंत पे जा रहे हैं तो ऐसा संभव नहीं है, तो हमने बोला था इसका ए भी शून्य होगा और बी भी शून्य। इसको सिद्ध करने के लिए मैंने x बराबर वन बाई टी डाला था, ठीक है। फिर हमने बात करी थी क्या कि अगर आपका एबीसी रैशनल हो, एबीसी परिमेय हो और डी एक परिमेय संख्या का पूर्ण वर्ग हो, अगर एबीसी आपके परिमेय अंक हो और जो डी है आपका द्विघात का वह भी परिमेय संख्या का पूर्ण वर्ग हो, तो आपकी द्विघात समीकरण के मूल परिमेय होंगे, ठीक है। फिर हमने इसका एक और स्पेशल केस पढ़ा था कि अगर यदि ए बराबर वन हुआ और b और c इंटीजर हो गए, a बराबर वन, b और c इंटीजर और d किसी परिमेय संख्या का पूर्ण वर्ग निकल के आ गया, तो जो मूल निकल के आएंगे वो पूर्णांक होंगे। फिर से याद कर लें, a बराबर वन, b और c पूर्णांक और d क्या है कि संख्या का पूर्ण वर्ग आ रहा है, तो आपका जो मूल निकलेगा वो मूल क्या होगा, वो पूर्णांक होगा। इसमें एक इंपॉर्टेंट नोट लिखवाया था मैंने, क्या कि b और c जो है, a तो आपने वन मान ही लिया, पर b और c को आप एक साथ विषम अंक नहीं रख सकते हैं। क्यों नहीं रख सकते हैं? क्योंकि b और c को यदि आपने विषम अंक रखा तो b square minus four C एक पूर्ण वर्ग नहीं बना पाएगा। ठीक है, इसके बाद हमने क्या बात करी, हमने बात करी थी कि अगर यदि एक मूल p प्लस रूट क्यू है, ये हमारे पॉइंट हो गए थे। उसके बाद हमने क्या कहा था, अगर एक मूल p प्लस रूट क्यू है तो दूसरा मूल p माइनस रूट क्यू होगा। कब? जब abc परिमेय संख्या हो। यदि p प्लस रूट क्यू एक मूल है और दूसरा मूल आप चाहते हैं कि p माइनस रूट क्यू हो, तो आपको abc को क्या करना पड़ेगा, परिमेय। ऐसे ही यदि एक मूल p प्लस आयोटा क्यू है तो दूसरा उसका संयुग्मी बनेगा, कॉन्जुगेट पेयर होगा, वो होगा p माइनस आयोटा क्यू। कब? जब आपके abc वास्तविक संख्याएं हों। इसके बाद फिर हमने कौन सा पॉइंट पढ़ा था, आज जो हमने पॉइंट स्टार्ट किया था वो क्या था कि यदि आपका एक द्विघात का व्यापक समीकरण दे रखा हो तो उसे दो रेखीय समीकरणों में आप विभक्त कर सकते हैं यदि उसका डेल्टा जीरो हो। और उसका डेल्टा निकालने का एक डिटर्मिनेंट फॉर्म बताया था मैंने, क्या, a hitech girl having beautiful face going for cinema. ठीक है, दूसरा उसका A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square, अपन ने वो ट्रिक सीख ली थी। इसके बाद हमने जो आखिरी पॉइंट पढ़ा नेचर ऑफ द रूट्स का फोर्टीन पॉइंट, वो क्या था कि यदि कोई समीकरण आपकी द्विघात समीकरण x के दो से अधिक मानों के लिए संतुष्ट हो रही हो तो वो समीकरण नहीं है, वो एक सर्वसमिका है, एक आइडेंटिटी है, जहां पर a बराबर b बराबर c बराबर क्या हो रहा है, स्वतः शून्य हो रहा है। तो ये जो नेचर ऑफ द रूट्स हैं ये हमारे चैप्टर में आगे लगातार चलते रहेंगे। ठीक है, अब हम जो बात करने वाले हैं वो द्विघात के बारे में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम अब समझेंगे अच्छे से, वो है द्विघात व्यंजक। द्विघात व्यंजक यानी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन, द्विघात व्यंजक या क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। ठीक है, तो अब जो हम द्विघात व्यंजक की बात कर रहे हैं इसको समझते हैं। व्यंजक और समीकरण के बीच में मैं अंतर बता चुका हूं। ठीक है, द्विघात व्यंजक या द्विघात समीकरण, द्विघात व्यंजक और द्विघात समीकरण का अंतर हमको मालूम है। द्विघात व्यंजक में y आएगा, ठीक है ना, डिपेंडेंट वेरिएबल आएगा। तो हम बोलते हैं कि द्विघात व्यंजक क्या है, द्विघात व्यंजक है y बराबर A x square plus b x plus c, y को शून्य कर देते थे तो वो द्विघात समीकरण बन जाता था। और इसको हम कंडीशन भी लिखते थे कि a कभी जीरो नहीं होगा और a b c belongs to real number. मुझे लगता है अब तो बच्चों को अच्छे से याद हो गया कि ये द्विघात की बात करेगा तो ये ये चीजें तो लिखनी ही है, ठीक है। अब हमने क्या करा, द्विघात व्यंजक को समझने की कोशिश करी। अब हम मूलों की बात कर चुके हैं, ठीक है ना, मूलों की प्रकृति भी हम जान चुके हैं, मूलों का प्रतिस्थापन यानी ट्रांसफॉर्मेशन करना भी हम सीख चुके हैं। अब हम बात कर रहे हैं द्विघात को एज एन होल, कि वो द्विघात पूरा होता क्या है, दिखता कैसे है, हम उसको कैसे महसूस कर सकते हैं। तो हमने द्विघात व्यंजक लिया। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं पूर्ण वर्ग बनाने की विधि का इस्तेमाल कर रहा हूं और मैंने ए कॉमन ले लिया। ए कॉमन लिया तो मेरे को मिला एक्स स्क्वायर प्लस बी बटे ए एक्स प्लस सी बटे ए, ठीक है। फिर मैंने क्या करा, अगले पद में लिखा y बराबर ए लिखा। अब मैं इसे परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश कर रहा हूं, तो देखो मैं कैसे करूंगा, एक्स स्क्वायर, मुझे मालूम है a square plus two a b plus b square होता है। अब टू तो यहां है नहीं, तो अपन क्या करते हैं, यहां पर प्लस टू मल्टीप्लाई कर देता हूं, किसमें, समीकरण में, और बाद में जैसा है उसको x लिख लेता हूं इंटू बी बाई। अब अगर क्योंकि मैंने टू से गुणा किया है तो मैं टू से विभाजित भी करूंगा, तो मैं इसे बी बाई टू ए लिख रहा हूं, ठीक है। ए तो चलो था ही, हमने सिर्फ किससे गुणा करा ताकि हमें अच्छे से क्लियर रहे कि हमने ए से गुणा करा। तो हमने क्या करा, टू और टू से मल्टीप्लाई कर रखा है, ठीक है, टू इंटू ए आ गया। अब अपन क्या जानते हैं कि a square plus two a b, तो ये जो पद है आपका, ये पद किस तरीके से काम कर रहा है, ये पद काम कर रहा है आपका बी का, ये पद है ए का, तभी तो a square plus two into a into b लिखा गया है। तो साथ में क्या आएगा, प्लस का, इसी का स्क्वायर भी आना पड़ेगा, तो बी स्क्वायर बटे फोर ए स्क्वायर मुझे जोड़ना भी पड़ेगा ताकि ये पूर्ण वर्ग बने। अब अपने पास क्या था, अपने पास तो प्लस का सी बाई ए तो था ही था, तो हमें साथ में क्या करना पड़ा, माइनस भी करना पड़ा b square by four a square का। और इस तरीके से मैंने इसको क्या करा, इस पद को यहां से लेके यहां तक पूर्ण वर्ग बना दिया, ठीक है। अब आगे चलते हैं, मैंने लिखा y is equals to a times of, ये पूर्ण वर्ग जो बना उसको लिख सकता हूं मैं x plus b by two a का होल स्क्वायर प्लस, यहां एलसीएम लूंगा तो मेरे पास एलसीएम आ जाएगा फोर ए स्क्वायर और यहां आ जाएगा फोर ए सी और माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है। आगे चलते हैं अपन, इस पर क्या हुआ मेरा, मैंने लिखा y is equals to a, यहां a लिखा हुआ है, यहां लिखा हुआ है x plus b by two a का होल स्क्वायर, अंदर जब मैंने गुणा करा तो ये बना माइनस, माइनस लेते ही यहां आ जाएगा b square minus four a c, और वो एक जब गुणा करा तो फोर ए स्क्वायर का ए ही रह गया, यहां पर ए स्क्वायर था, ए से गुणा करने पर वो मेरा क्या रह गया, फोर ए रह गया। इसको मैंने उधर भेजा तो ये मेरा बना y प्लस डी बटे चार है।
इसको हम d लिख सकते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, d लिख सकते हैं। D तो होता है b square minus four A C, और माइनस था इसलिए उसको उधर ले जाके प्लस कर दिया, और साथ में यहां पर वन बाई ए का गुणा भी कर दिया, तो ये कुछ x plus b by two a के फॉर्म का आ गया, ऐसा कुछ। यानी इसको अगर अपन अच्छे से लिख देते एक बार, ये आ गया x plus b by two a का whole square is equals to one upon a और y प्लस डी बटे चार ए, ठीक है। इस इक्वेशन तक हमने इसको अपना काम कर लिया। अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं जो थोड़े से आगे की बात है, लेकिन क्योंकि अपन को सब कुछ सीखना है तो अपन देखें। परवलय जो होते हैं, ठीक है, चार स्टैंडर्ड पैराबोला हैं, चार आपके पास परवलय है, या अपन उसको ऐसे समझते हैं कि दो ही परवलय स्टैंडर्ड मान लेते हैं अपन थोड़ी दिनों के लिए। एक परवलय होता है जो आपका इस तरीके का वक्र बनाता है, ठीक है, और एक परवलय ऐसा होता है जो आपका इस तरह का वक्र बनाता है। इस वाले में एक और केस बन सकता है, वो केस है कि आपका परवलय इधर से ऐसे चला जाए, ठीक है, एक परवलय ये हो गया, एक परवलय ये हो गया, और एक परवलय ऐसे भी जा सकता है। तो देखा जाए तो आपके पास दो जो है वो क्षितिज परवलय है, हॉरिजॉन्टल पैराबोला होते हैं, स्टैंडर्ड व्यापक जनरल है, और ये दो आपके वर्टिकल हैं, यानी आपके ऊर्ध्वाधर परवलय हैं, ठीक है। इन दोनों परवलय की समीकरण को हम बोलते हैं कि ये समीकरण y स्क्वायर बराबर चार ए एक्स के रूप की होती है। अभी आपको सिर्फ याद रखना है, ठीक है। यहां पर यह ध्यान रखेंगे कि ये जो परवलय बना है, यदि आप a धनात्मक लेते हैं तो आपका परवलय जो बनेगा वो कुछ इस तरह का बनेगा। ये स्टैंडर्ड पैराबोला है y स्क्वायर बराबर चार ए एक्स का, ठीक है। यदि आप a ऋणात्मक लेते हैं तो आपका परवलय दूसरी ओर से बनेगा, यानी ये स्टैंडर्ड पैराबोला बनेगा। इसीलिए मैंने कहा था दो क्षितिज होते हैं आपके, ठीक है। अगर आपने कहा कि साहब ये वाला परवलय है, अब ये कैसा है, ये ऊर्ध्वाधर है, वर्टिकल है आपका, ठीक है ना, वर्टिकल वाला है, तो इसका जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है वो होता है x square is equals to four a y का, यानी y और x अपन ने बदल दिए। इसके अंदर भी कंडीशन क्या है कि यदि आपका a पॉजिटिव होगा तो आपका परवलय किधर होगा, ऊपर की ओर जाएगा, और यदि a ऋणात्मक हुआ तो आपका जो परवलय होगा वो नीचे की ओर जाएगा। तो आपके पास जो चार स्टैंडर्ड पैराबोला हैं वो ये हैं, ठीक है। दो इसमें कौन से होते हैं, हॉरिजॉन्टल होते हैं, दो इसमें कौन से होते हैं, वर्टिकल होते हैं। हॉरिजॉन्टल जो स्टैंडर्ड पैराबोला होते हैं उनका जो इक्वेशन आप देते हैं वो वाई स्क्वायर बराबर चार ए एक्स से देते हैं। अगर a धनात्मक तो ये परवलय आपका दाएं ओर खुलेगा, a ऋणात्मक तो ये परवलय बाएं ओर खुलेगा, ठीक है। इसका ओपनिंग राइटवर्ड है, इसका ओपनिंग लेफ्टवर्ड है, ठीक है। ऐसे ही आपका स्टैंडर्ड पैराबोला है x square equal to four a y. अगर a पॉजिटिव रखा आपने, a का मान धनात्मक रखा तो परवलय ऊपर की ओर की तरफ खुलेगा, और यदि a ऋणात्मक लिया तो परवलय नीचे की ओर खुलेगा। ये चार हमारे परवलय हैं। अब हमने ये बात क्यों करी, ठीक है, इसको देखते हैं बेटा।
मैं क्या कर रहा हूं आपको यहां पर देखें, इस इक्वेशन में मैं क्या कुछ एडजस्टमेंट करता हूं। इस इक्वेशन में ये जो लिखा हुआ है पद, इस ब्रैकेट के अंदर जो ये पद लिखा हुआ है, इतना सा जो पद है हमारा, इस पद को मैंने कैपिटल एक्स मान लिया। मैंने क्या बोला कि ये कैपिटल एक्स है, ठीक है, ये क्या है, कैपिटल एक्स है, ठीक है। मैंने ये जो पद है इसको मान लिया कि ये कैपिटल में फोर ए है, फोर ए कैपिटल है, ठीक है। और मैंने जो यहां दे रखा है इस पद को मैंने मान लिया कि ये कैपिटल वाई है, क्या है, कैपिटल वाई, ठीक है। तो मैं ये देख पाया कि जिस अजम्पशन को मैंने लिया उससे मुझे परवलय का जो समीकरण है वो कुछ इस तरीके से बदलता हुआ दिखा, एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई वाला बदलता हुआ दिखा। बोलो हाँ या ना। अब एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई परवलय कौन सा है? एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई जो परवलय है वो परवलय हमारे ये दो होंगे, ये दोनों तो नहीं होंगे, तो मैंने इसको हटा दिया। मैंने कहा इन दोनों का कोई काम नहीं है। परवलय या तो हमारा इस रूप में जाएगा या तो परवलय हमारा इस रूप में जाएगा। इस रूप में जाने के लिए किसको धनात्मक होना पड़ता है? ए को धनात्मक। ए मतलब जो चार के साथ मल्टीप्लाई नंबर है वो उसको धनात्मक होना पड़ेगा। अगर यहां देखा जाए तो x square is equal to four a y में जो आपका समीकरण आया वो समीकरण परवलय को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब द्विघात व्यंजक का जो आलेख बनेगा, जो ग्राफ बनेगा, वो ग्राफ परवलय होगा। तो हमने सबसे पहली चीज कैसी की, चूंकि उपरोक्त, उपरोक्त व्यंजक परवलय की परवलय की समीकरण की तरह है, अतः द्विघात व्यंजक का आलेख यानी ग्राफ परवलय होगा। क्योंकि हमने रिजेंबल करा लिया तो हमने बोला कि ये क्या है, परवलय होगा, ठीक है। अब ये परवलय दो तरह के हैं, कैसे कि या तो परवलय ऊपर की ओर खुले या तो परवलय नीचे की ओर खुले। तो ऊपर की ओर खुलने के लिए हमको क्या बोलना पड़ेगा कि हमारा फोर ए कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव। फोर ए पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ, आप बोलोगे फोर ए सर आपने क्या मान लिया था, वन अपॉन ए, उसको पॉजिटिव बोलना पड़ेगा। ये क्या बोलेगा आपको कि सर ए जो है वो पॉजिटिव है। तो अगर आपका ए पॉजिटिव है तो परवलय किधर होगा, परवलय ऊपर की ओर होगा, ऊपर की ओर होगा। कौन सा वाला? ये वाला परवलय बनेगा आपका, परवलय ऊपर की ओर होगा, ठीक है। यदि आपने कहा कि सर 4a ऋणात्मक हुआ, 4a less than zero हुआ, इसका मतलब वन अपॉन ए को लेस देन जीरो होना पड़ेगा, इसका मतलब a ऋणात्मक होगा, तो आपका परवलय कैसा होगा? परवलय नीचे की ओर होगा, परवलय नीचे की ओर होगा। यहां तक बात क्लियर हुई? तो हमने क्या करा, सबसे पहले द्विघात व्यंजक को इस रूप में ले लिया, जिस रूप को अगर हमने कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई और कैपिटल ए में कन्वर्ट किया तो मुझे ये स्टैंडर्ड पैराबोला की तरह दिख रहा था। तो मुझे ये तो समझ में आ गया कि जो मेरा द्विघात व्यंजक का आलेख बनेगा वो परवलय बनेगा। अब ये x square is equal to four a y कौन सा पैराबोला है? या तो ये ऊपर की ओर खुलता है या ये नीचे की ओर खुलता है। अगर इसका ए जो फोर ए है अगर ये धनात्मक है तो ये ऊपर की ओर खुलेगा, और अगर फोर ए ऋणात्मक है तो ये नीचे की ओर खुलेगा। तो यहां से मैंने रूल बना लिया कि जो अगर ए पॉजिटिव हो गया तो मेरा द्विघात व्यंजक का जो आलेख होगा वो ऊपर की ओर खुलेगा, और ए ऋणात्मक हो गया तो मेरा आलेख नीचे की ओर खुलेगा। यहां तक बात क्लियर। अब इस परवलय में ध्यान से देखें, जो स्टैंडर्ड पैराबोला अपन ने बनाया, इसका शीर्ष कहां पर है? इसका शीर्ष यहां पर मूल बिंदु पर है, यानी जीरो जीरो पर है। जीरो जीरो का मतलब यहां पर जो x लिखा है इसका निर्देशांक भी शून्य है, और जो यहां y लिखा हुआ है इसका निर्देशांक भी शून्य होगा। ऐसे अगर अपन यहां देखें तो यहां पर भी x का निर्देशांक शून्य होगा और y का निर्देशांक भी शून्य होगा। यही परवलय का क्या कहलाएगा? शीर्ष कहलाएगा। अब अगर हम अपने परवलय की बात करें तो चूंकि कैपिटल एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई मानक, स्टैंडर्ड बोल रहा हूं ना मैं, तो मानक परवलय की समीकरण को प्रदर्शित करता है। अतः इसका शीर्ष, अतः इसका शीर्ष शून्य शून्य होगा। दैट इज, अब ये समीकरण किस रूप में लिखी है बेटा? कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई के रूप में लिखी हुई है, तो हम बोलेंगे दैट इज कैपिटल एक्स का मान भी शून्य आना चाहिए और कैपिटल वाई का मान भी शून्य आना चाहिए। देखो यहां पर हमने कहा था कि हमारी समीकरण एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई है, तो मैंने कहा था स्मॉल एक्स जीरो हो रहा है और स्मॉल वाई भी जीरो। अब ये समीकरण तो हमारी इस रूप में है, एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई कैपिटल के रूप में है, तो मैंने कहा कैपिटल एक्स को भी जीरो रखो और कैपिटल वाई को भी जीरो रखो। अच्छा, आपने कैपिटल एक्स माना किसको था? आपने कैपिटल एक्स माना था x प्लस बी बटे दो ए को, बोलो यस और नो। और इसका मान आप शून्य करना चाहते हैं तो स्मॉल एक्स का मान क्या आ गया? माइनस बी बटे दो ए। समझ में आ रही है मेरी बात? ऐसे ही आपने कैपिटल वाई को शून्य करा था और कैपिटल वाई आपने क्या माना समीकरण में देख के बताओ, आपने वो माना था स्मॉल वाई प्लस डी बटे चार ए, तो आपका वाई का मान भी कितना आ गया? माइनस डी बटे चार ए। इसका मतलब क्या हुआ, हम क्या बोल सकते हैं, द्विघात व्यंजक के आलेख का शीर्ष सदैव minus b by two a और minus d by four a होता है। बोलो बात समझ में आई? Minus b by two a और minus d by four a होता है। इससे हमने क्या सीखा? हमने ये सीखा कि जो हमारा द्विघात व्यंजक है वो आलेख के रूप में परवलय की तरह होगा, और ये परवलय कहां होगा? या तो ऊपर की ओर खुलेगा या तो नीचे की ओर खुलेगा। ऊपर की ओर खुलने की कंडीशन है कि आपका स्मॉल ए पॉजिटिव होना चाहिए, यानी एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है, यानी जो लीडिंग कोएफिशिएंट है, वो आपका क्या होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। तो वो कैसे खुलेगा? ऊपर की ओर। और अगर आपका लीडिंग कोएफिशिएंट नेगेटिव है, यानी ए ऋणात्मक है, तो आपका परवलय कैसा जाएगा? नीचे की ओर। सही बात, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हमने क्या बोला, जब परवलय बनेगा तो निश्चित तौर पर परवलय का एक शीर्ष होगा। आप अगर परवलय बना रहे हैं ऐसे तो उसका क्या होगा? एक शीर्ष होगा। वो शीर्ष का निर्देशांक स्टैंडर्ड वाले में हमेशा होता है कि एक्स निर्देशांक भी शून्य और वाई निर्देशांक भी शून्य है। लेकिन जब हमने इक्वेशन को रिजेंबल किया तो हमने x plus b by two a को कैपिटल एक्स माना था, तो हमने बोला कि कैपिटल एक्स भी हमारा जीरो होना चाहिए और कैपिटल वाई भी जीरो। इससे हमें क्या प्राप्त हुआ कि जो हमारे शीर्ष होंगे वो सदैव minus b by two a और माइनस का डी बाई फोर ए होंगे। इसका मतलब अगर अपन बात करें कि ये पूरा द्विघात व्यंजक मैंने आपको बनाया और आपसे कोई बोले कि द्विघात व्यंजक का आलेख कैसा होगा, तो आप बोलोगे सर आलेख या तो परवलय होगा, कैसा, जिसका शीर्ष आपको लिखना है minus b by two a और माइनस डी बाई फोर ए। अगर मैं ये किसका ग्राफ बना रहा हूं, मैं ग्राफ बना रहा हूं y is equals to a x square plus b x plus c, वापस से condition a not equal to zero और a b c belongs to real number है आपका, ठीक है। तो आपका परवलय का ग्राफ या तो ऐसा बनेगा या तो आपका परवलय का ग्राफ ऐसे बनेगा। दोनों ही केस में आपके शीर्ष के निर्देशांक फिक्स है minus b by two a और minus d by four a. अलग अलग व्यंजक में ए, बी और डी के मान अलग अलग होने से शीर्ष अपने आप बदलते रहेंगे, लेकिन जो शीर्ष के निर्देशांक ए, बी, सी के रूप में अपन को लिखने हैं तो वो हमेशा क्या होंगे, minus b by two a और माइनस का डी बाई फोर ए, ठीक है। अब ये जो ग्राफ बना ये आलेख है परवलय का, और ये परवलय कैसा है, ऊपर की ओर खुल रहा है, तो निश्चित तौर पर यहां पर जो ए रहा होगा वो धनात्मक रहा होगा, और इसका परवलय नीचे जा रहा है तो इसका ए कैसा रहेगा, ऋणात्मक रहेगा। तो अब हम ये बात समझ गए हैं कि जो भी द्विघात व्यंजक है उसका आलेख कैसा है, उसका आलेख परवलय है। परवलय ऊपर की ओर खुलता है या परवलय नीचे की ओर खुलता है। ऊपर की ओर खुलना या नीचे की ओर खुलना ये डिसाइड करता है, इसको निर्धारण करता है ए का चिन्ह। यदि ए धनात्मक तो परवलय ऊपर की ओर खुलेगा और ए ऋणात्मक तो परवलय नीचे की ओर खुलेगा, ठीक है। हर केस में जो आपके शीर्ष के निर्देशांक हैं वो minus b by two a और minus d by four a ही होंगे, ठीक है।